कि नमस्कार नाधी टीवी की खास पेस कास अटेंशन में आपका स्वागत है और मैं हूँ मनोज वर्मा मद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् हमारी ये खास रिपोर्ट झाल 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 में अब है अपना मूल्यांकर करता हूँ क्योंकि हम है सब जंदा के लिए प्रदेश के विकास के लिए काम में कहीं भी कसर अगर रह गई तो हम प्रदेश का अहित करने का पाप करते हैं प्रदेश की प्रिगती विकास और जन्दा की कल्यान में हो अब इसमें जो चर्चा होती है उसमें मेरा कोई राग उद्वेस्ट नहीं है सब बराबर हैं मैं सब को बराबर मानता हूं जो अच्छा काम करेगा हम पीट ठप ठप आएंगे अच्छा काम करने वालों के हमें जगवत है तो देश को जगवत है और जो परफार नहीं करेगा उसको अधिकारी नहीं कि वो फिर इन पदों पर रहकर काम करे मेरा प्यास निस्पक शमूल लांकन का है उसके आधार पर पिशले दोंने कुछ काम बहुत अच्छे हुए जिसे इसकर बालक बालकाओं की बराम बरामत करने के लिए जो हमने अभियान चलाया है को अभूत पूर्व सबलता में यह साइवर क्राइम के लिए मुझे लगता है कि छोटे इस तरबर जिला एक सुवात करें प्रदेश के इस तरबर हम विचार कर रहे हैं पुपलब संसादनों में से करें प्रदेश में कानून का राज और सुशासन स्थापत करने के लिए स्यम शिवराज लगतार अधिकारियों को साफ लहजे में समझा रही है लेकिन दूसरी तरफ कॉंग्रस लगतार प्रदेश के कानून विवस्था पर सवाल उचा रही है है यह गदी हैं के साथ माटिट करते हैं माफिया मंत्री भिंडर के अंधर मंति के घर के सामने माफिया फाइर टव यह करन लाक्षक की जानी जाती है कानून व Сейчас परित स्थ द्रस्त हो चुकिय pessoर है doc विपक्ष है तो सवाल तो उठाएगा इसके पहले दो बार मीटिंग हुई और अपसरों पर आक्शन हुआ था तो आप ब्यूरोक्रिसी के आगे भी सतरकता से काम करेगी या फिर एक बार फिर पुराने धरे पर लोट जाएगी इस पर नज़र रखना जरूरी होगा ब्यूरो रिपोर्ट अनादी टीवी निश्चित तोर पर मुख्यमंतरी ने कहा भी कि हम इस पाक के भागी ना बने और इसे कविता है जिसमें कहा गया कि समर सेस नहीं है पाप का भागी केवल व्याग समय रिखेगा उनका भी जो तठस्त रहेगा समय लिखेगा उनका भी इतियास तो निश्चित रूप से इतियास तो लिखा भी जा रहा है और इसी सब मुद्धों पर चर्चा करने के लिए हमारा साथ अनाधी टीवी के एडिटर इंचीफ प्रकास भटनागर और वीरो हेड ब्रिजिस चोक से जोगे बटनागर जी तीसरी वाल लगातार यह कांफेंस हो रही है हरवार मुख्यमंत्री एक तीखे तेवर्म नजर बार बार निर्देश देते हैं लेकिन एक दो चीजे कुछ ऐसी है कि जैसे क्रशी उपारजन को लेकर उन्होंने आज बात की लेकिन जो क्रशी मंत्री है जब यह उपारजन का समय नजदीक आने वाला तारीकों की घोशना हुई है वो किसान अंदलों को लेकर नर्वदा क की परिक्रमा कर रहे हैं 12 तारीक तक शेहर के बाहर हैं ग्रेहस विवाक से जुड़ी क्योंकि क्लेक्टर कमिशनर कांवेंस ती आई जी एस पी घ्रे मंत्री पश्चिप मंगाल के दोरे पर आपको नहीं लगता कि सारा काम जब मुक्हमंत्री ने अपने सयोगी बना दी है म मंधरी क्या करेगा तो बारवार कि मंत्री को यह सब क्योंकि अफसर होंगी तो आपने जिम्मेदारी कर दी है उन पर कारवाई भी हो ही हमने देखा कि Me पी में ने कि यह शिवराज जी कि उनकी जवाबदारी बनती है लेकिन नरत्तम इश्राग को चुकि भारती जन्ता पार्टी ने पश्ची मंगाल में प्रभार दे रखा है तो वो उस सिलसिले में वहां गए हुआ है लेकिन कमल पटेल का जरूर राश्चे रेजने के कि उन्होंने नर्म तो उद्वेलित है उसके द्रश्टी कौंट से आपको बहुत साउदानी की सत्रकता की जरूरत है तो मंत्री का रहना जरूरी है लेकिन आम तोर पर एक शिकायत होती मंत्रियों की भी कि मुक्ख्यमंत्री के आगे उनकी कुछ चलती नहीं और दूसरी बात यह है के मुक्यम इन पर बात करी तर हम करना थी उन्हें से तो मुझे लगता है कि लेकिन एक ऐखनेतिक संदुर के रहा है के वो सकता है विन कि क्यों अपस्तितनी है कई बार मंत्रिए क्षिकायत करते के जब हमारी चलती ही नहीं है तो हम मोजूद रहे के कर भी क्या लेंगे तो इस तरह की शिकायते चाहे वो कांग्रेस का शाशनकाल राव कमलनाथ जी का या इसके पहले धिगवीजे सिंग का या इसके पहले शिवराज सिंग चोवान का तो यह मंत्रियों की एक बहुत आम शिक तो वो दंडात्मक अधिकार मुख्यमंत्री के पास सुरक्षित है इसलिए मुख्यमंत्री की कमान तो है लेकिन मंत्रियों की कमान कितनी मजबूत है यह हमेशा संदे में रहती मंत्रियों कमान लेकिन एक और चीज है कि जिस प्रकार के आंकड़े बताएगा है कि पूरे मत पर उनका जब तक सिकंजा नहीं रहेगा तो अपने इस तर पर मिटिंग ले या माली जी जहां भी आप जा रहे हैं जिस आपने देखा था पिछले दिनों ग्रह मंत्री जवलपूर गया उन्होंने महीने में एक बार आप से अगर बात करेगा तो 29 दिन तक तो कुछ भी करेगा लेकिन एक दिन के लिए इतना अच्छा प्रेजेंटेशन तयार करेगा और उसको पता है कि पांच या दस मिनिटे में उसको सब कुछ बताना तो इतना अच्छी जहां की मंडब बनाएगा कि अधिकारी इसमें महायर होते हैं प्रेजेंटेशन देने में उनका काम ही है वो जब प्रेजेंटेशन देंगे तो आपको लगए बहुत अच्छा काम किया आंकडों की बाजीगिरी दिखेगी आपको क्या मुखमंत्री कहने के बाद ही हमारे यहां धायजार लड़किया प लेकिन नीचे तक के अमले को आप चार्ज करना चाहते हैं उसमें मंत्री की महत्पून भूमिका हो सकती है दूसरे की डिपार्टमेंट में आप हाथ नहीं डालना चाहते हो कोई जरूरत नहीं है तो आप अपने डिपार्टमेंट भी कर सकते हैं ग्रह मंत्री दूसरे जिल कि ढूट जाएंगे जराभी लापरवाई दीखेगी तो उसको बिलंकुन का फायदा होगा क्या नुक्सान होगा यह देखना चाहीए लेकिं है राजनीती होती इस में भी नेता अपने हैसाफ से चलते हैं और अधिकारी अपने साफ से चलते हैं जब मुक्मंत्री मंत्रियों को नहीं बिला रहे हैं बैठक में तो उसका फायदा केंसे अधिकारी उठाते हैं आपने पिछले दिनों का एक मामला है कि DGP ने तबादले कर दिये गिरे विवाग ने कहा कि आपको अधिकार नहीं है तो यदि ये मंत्री समिक्षा बैठक में बैठते, ACS बैठते तो ये नोबत नहीं आती कि दो विवागों में इस संदेज जाएं इसका नीचे के करमचारी अधिकारी फायदा उठाते हैं वो उनको मालूम है कि ACS के पाथ जाएंगे दो धड़ों में बढ़ जाते हैं तो इस से नुकसान होता है जमीन पर काम पे अ आमने आ रहा हैं ऐसे जगड़े हर डिपार्टमेंट में तब आदलों को लेका रहोंगे अभी देखना आप तबादलों चैसे शुरू हो जाएंगे अभी तो बड़े अधिकारियों के हो रहा है जिन में मंत्रियों को कोई अस्टेप नहीं है मुखमंत्री के लेवल के हो आई जी डी आई जी एस पी और कलेक्टर के आगे जब तबादलों की सूची आई तो आपको यह से के जगड़े देखने को मिलेंगे तो यह दि मंत्री सक्री हो जाएंगे अपने विभाग में अपनी जिम्मेदारी ने वाएंगे मुखमंत्री ने जिजो टार्गेट दे दिया है उसकी बीच में अधी समिक्षा हो जाएगी तो मुझे लगता है यह आंकड़े और अच्छे आएंगे तो जिम्मेदारी से भागना किसी को नहीं चाहिए जिम्मेदारी अपनी भूमिका का निर्वान करना चाहिए बल्कि आपने लंबे समय से देख रहा है कि अध उसमें मुद्दा उठेगा या उठना ही चाहिए ताकि उनको संक्ठन की और से भी उनको एक सहुलियत मिले कि आपको अगर विवाग मिला है तो आपको किन-किन चीजों का ध्यार रखना है क्योंकि आगर कई बार यह दिक्कते भी हैं कि जब मिला मंत्रियों को तो उसके कुछ जगड़े हैं कुछ जगड़े लेंदेन को भी उने पिछली सरकारों में देखे थे कमलास सरकारों में की फ्रीयंड होने का नतीजा क्या होता है तो एक लक्षमाल रेखा तैय हो जाए कि कौन कहा तक जाएगा इसके बाद किसकी हद कहा तक है जो चल रहा है कि एक अपरेल से तीस अपरेल तक ताबाद लोपे से प्रतीबंद रट जाएगा गोशित तो रोज विश्टा रही है लेकिन वो सीम के लेवल पर चले जाते हैं अगर मंत्री के आशे गए और सीम समनवय में गये तो फिर वो सीम के आशे होना या नहीं होना है वहाँ से तैय होगा लेकिन प्रतीबंद रटने का मतलब है कि फिर वो मंत्री के इस्तर पर होंगे अब मंत्री के इस्तर पर जब होंगे तो आप गोर करेंगे इस बात पर के जो तीस दिन का समय होता इसमें लिस्टे ही मंती रहती है कि तबादला चाहे बीजेपी की सरक सरकार हो एक उद्योग का दर्जा तो रखता है यह मतलब आप इसके अंदर हमें आप यह नहीं कह सकते के कोई दूद का दुला बेठा है लेकिन यह चीज है सिस्टम बन गया है इसी सिस्टम को सब फालो करते हैं चाहिए वो अफसर हो तो वो भी यही प्रयास करते हैं का इस्तेमाल करते हैं लाइदार पॉस्टिंग तो इसका मतलब ही यह है कि आप उस जगे इसलिए जाना चाहते हो जो शिवरा सिंग चुहान के रहें के हम सब की जिम्मेदारी है बिलकुर के हम अच्छा प्रशाशन दें तो हम अच्छे प्रशाशन के लिए नहीं जा रहे अच्छा प्रशाशन करने के साथ हम कमाने के लिए जा रहे हैं अगर हम पैसा देके जा रहे हैं तो हम पैसा कमाने का उद्देश्च से जा रहे हैं और सारी समस्या की जड़ जो है वो यह है और यह सब को पता है कि इसा हो रहा है क्योंकि जो ट्रांसवर पोस्टिंग कर र कि अपनी तंखा मेंसे उसने बचाया कि आर महीने इतने पैसे बचाया और यह में अपने ट्रांसवर पॉस्टिंग के लिए रिश्वत दूँगा तो वह रिश्वत नहीं होती है निश्चित तोर पे वह अने तिक तोर पे दी जाती है लेकिन इसमें बड़ी दिक्कत यह नह दलाल बीच में हैं वो तो सब सरकारे बदलती रहती दलाल तो वही रहते हैं तो उनको हर जगे पैसा दिखता है मनसुर्वाला मामला तो इसलिए लगता कि उसमें अमिताब बच्चिन का दखल था तो सरकार में वेसे भी ऐसे नियम है कि पती-पत्नी एक जगे हो तो अब विसंगती यह हो गई कि पती जो चाहता था वो ना हुआ पत्नी को यहां और दूर बेज दिया तो एक अलग तरह की समस्या उसके सामने क्रियेट हो गई आप सरकार के जो आफसरों ने अपने तरीके से बता दिया किस कारण से उसका माहन ही हो पाया लेकिन उन्होंने अमित अब बच्छन इस तरह से तबादलों में अस्तक्षिव करेंगा संबभ नहीं है तो मुझे लगता है जिस तरह से तबादले होते उसी तरह से तबादले होंगे और दुसरी बात यह कि कई सारे विवागों में मंध्रियों में तीस तारीक तक आते-ाते लिस्टी बनती रह परिवासा दी थी कि बिना पेसे के लेंदेन ये जो काम को अज हो जाए पिछली सरकार में अच्छा प्रयोग किया था इसकुल शिक्षा विवाग में पोर्टल बना दिया गया था इसमें जानकारी थी कि कहां कौन सा पद रिखते कहां किसको जा सकते वह आप अपना आवेदेन कीजिए आपको कुछ नहीं करना था आपके मुवाइल में मैसेज आ जाया था कि आपको यहां से यहां ट्रांसफर कर दी आपने यहां से चाहिए था यह खाली जगे तो एक ऐसी विवस्ता जब हम एक ऐसे में या बाकी चीज़ें मुख्यमंत्री की जो कर रहे हैं क्योंकि कोई प्रवार्पत्र जारी करना परिवार को प्रवार को राशन कार्ड की सरकार को पता है कि स्क्षा विवाग में इतने टीचर हैं बार गे एक दो में पुलिस में सिपाई से लेके डीजी पी तक के इतने पदे या आपकारी में इतने या परीवन में उनका एक छोटा सा पोर्टल है उसमें सारी जानकारी है कि का कौन सा पद रिखते हैं उसके लिए आपको क्या करना होगा तो यह अगर हो इसको तबादलों के नियम कायदे बने हुएं किस तरह से आदमी तबादला मांग के अपनी उससे जा सकता है स्वेच्चा से अगर तबादला चाता है तो उसके क्या नियम है सरकार प्रशासनी कारणों से तबादला करती है तो उसके क्या नियम है तो नियम सारे इस वाल है तो इसलिए वो कुछ एसे खाने हमेशा कमिया चोड़ी जाती है जिसके कारण वो रास्ते बने रहे हैं और वह ऐसा उद्धियों के जो सरकारी खर्चे पर निजी फायदा देता है निजी फायदा देता है प्रियोग को सरकार ने अपनाने की दिसा में बढ़ रही है हमने पुलिस मुख्याले का देख रहे हैं कि वह काईदा जो अविताब बच्चन वाला जो आपने मामले का जिक्र किया था उसके बाद एक पोर्टल बन रहा है नीचे के सिपाई कर्मियों के वह उपने ही उनके पास एक आईडी पासबर्ड होगा जो उनका बिल्ला नंब हो गए आपको तो पूरी वह आवेदन कर सकेंगे और मान होंगी तो नहीं यह तो मुझे लगता है पूरे विभागों में हो जाना चाहिए कम सकम नीचले इस तर के कर्मचारियों का तो होई जाना चाहिए उनसे कम से कम एसी बसूली ना हो कि 2000-5000 सिपाई से आप तबाद ल लेकिन जो मूट मुध्ध है कि फोकस किया आपरादzeug कितनी उसमें से कितनों का निकाल हुआ है जिला फरे मोनिटरिंग होती है प्रदेश इस तर पर अगर अगर करेंगे तो नीचे तक एक मेसेज जाएगा कि नीचे तक की जानकरी मुक्यमंत्री को अगर चाहिए तो बाकी सब चीजे ठीक ठाक होंगी? बिल्कुल मनोजी बिल्कुल ठीक ठाक होंगी लेकिन आपको इस पर क्वालिटी भी लाना पड़ेगी जैसे हम कहरे हैं सजा का इस्तर आज की तारीक में आप देखो विवेचना नाम की जिसको हम जाच कहते हैं, इन्वेस्टिगेसन कहते हैं वो बची ही नहीं है आप किसी के खिलाप F.I.R. करने जाओ को प्रिथम सूचना रिपोर्ट रहती है आप किसी के खिलाप भी कर सकतो वो उसको सूचना की रिपोर्ट के बाद उसका असल काम पुलिस का चालू होता है लेकिन वो असल काम करती नहीं है आपने काया कि मेरे पे पांच लोगों ने हमला किया आपने पांच लोगों के खिलाब नाम जज़ एफाई आर की और पांच को गरपतार करके आपने कोट को बेज दिया वो आदमी खुद अपनी खुद की सफाई के लिए खुद निर्दोस साबित होने के लिए वो जंग लड़ता है इन्वेस्टिकेशन वो करता है जो पीडित है और जो प्रभावित है पुलिस नहीं करती है पुलिस का काम था जब कि पांच लोगों ने हमला किय कि नहीं किया यह आज की तारीक में आप साइंटिफिक इंवेस्टिकेशन कर लिए सब की लोकेशन मिल जाती है कौन कहा था करना चाहता उठाके कोट के पाले में डाल देते हैं इसलिए ही कोट में भी मामले लंबे चलते हैं क्योंकि वहां दलीले आ जाती है नए तथ्या हम थे ही नहीं यह हैं यह हैं यह यह नहीं हैं तो पूछो कि इस कारण केस लंबे खिषते हैं और हम कहते हैं अदालतों प्र ज्यादा हो जादा भूग oni किश रहा वाला चाहे तो आज की तारीख में दस आपका रियेक्ट के मामले बना सकता वह धावे पर जाता है किस तरह से दो बोतले रखता है और कारवाई करके आंकड़े में गिना देता है कि हमने भोपाल में पिछले पंदरा दिल में क्योंकि आज हम बात करें वह वह भी है कि चार से तोर पर अपरादियों में भै हो गया वैसी कारवाई हो रही होती तो ना आपको देवास की घटना हो ना गवालेर की घटना होती क्योंकि अपरादियों में खौप नहीं उनको मालूम है कि अपराद दर्ज कर लिया गया है और वह ग्रपतारी नहीं हुई आंकड़े कि अपरादी जैल में है तो च्छूटा है तो इसको बाकाईदा चेक किया जाता था कि वह क्या कर रहा है फिर अपरादी गतीवितियों में तो लिप्त नहीं है तो यह काम जो पुलिस का मूल काम था वह छोड़कर अब दीगर कामों में उलजी रहती है कानून विबस्ता में लगी रहती कहीं धरना प्रदसन में लगी रहती है तो उसमें भी सुधार की जरुएता हूँ इसके लिए अधिकारी भी कहीड़ें जिम्मेदार हैं वो बोस्टिंग महीं पर बात आ जाती है कि फिर आप कबाडि किस तरह से उनको चमका रहा है आईजी रहते एड़ी दर्पार इसन ही नहीं नहीं हो दो पो कितने तो यह मैं जो घुश है उसकी बदोलत है कि पुलिस वालों पर हमले हो रहे हैं कि में नेर हो कि हम उपर तक में हमारी पहुंचे हमारे साथ कुछ नहीं होगा तो यह सिस्टम तब खतम होगा जब आप पैसे लेकर भेष्टचार के जरी पोश्टी नहीं करोगे इमांदारी से काम का आंकलन करोगे आप आंकले देखके नहीं जमीनी इस्तर पर कौन कितना काम कर रहा है चेतर में पुलिस का दब-दबा है के नहीं अपरादियों के यह जब देखेंगे तब इमांदारी से जब उसकी समिच्छा होगी तब जाकर कहीं अपराद पर और अपरादियों पर लगाम लग सकेगी चलिए निश्ची दूप से उम्मीद की जाना चाहिए कि अगर जो कुछ खास बनता विगड़ता नजर आ नहीं रहा है क्योंकि यह तो मूल काम विवाग के मंत्रियों का भी मुख्यमंत्री अपनी तरफ से इसमें के पैर भी कर रहे हैं या कद इस्टेप ले रहे हैं तो एक अच्छी बात है लेकिन कम से कम नीचे के स्थर तक अफसरों को स अच्छे काम करें विवाग में ताकि मुख्यमंत्री को बार बार इस तरह की कॉन्फरेंस करना ना पड़े और मुख्यमंत्री का तो काम है और मुख्यमंत्री की जो क्लास है उनका अपना डर है उनकी गरीमा है वह भी बरकरार है लेकिन उसके लिए जरूरी है कि नीचे के नाम आये और जिसका पूरा-पूरा फायदा प्रदेश की जनता को मिले तो अटेंशन में जितना ही मुझे दीजिए जाजा तो आप देखते ही अनाधी टीवी नमस्कार